नमस्कार, मैं हूं दिव्या, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। BPSC paper leak मामले की उच्च स्तरीय जांच शुरू। Holi पर हवाई का किराया पड़ेगा महंगा। लोकसभा चुनाव को लेकर Bihar की सीमा पर बढ़ी सुरक्षा। आज के ही दिन हुई थी बक्सर जिले की स्थापना। आर अश्विन ने धोनी को लेकर कही ये बात। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। BPSC paper leak मामले की उच्च स्तरीय जांच शुरू। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा paper leak मामले की उच्च स्तरीय जांच शुरू हो चुकी है। बीते दिन कई स्तर पर मामले की जांच की गई है, लेकिन अब तक इस मामले पर अंतिम फैसला नहीं लिया गया है। paper leak कहां से हुआ है और इसके मुख्य स्रोत की जानकारी ली जा रही है। झारखंड में हजारीबाग में पकड़े गए सॉल्वर गैंग से भी पूछताछ की जा रही है और पूरे मामले का पता लगाया जा रहा है। इधर Bihar लोक सेवा आयोग की ओर से दावा किया गया है कि राज्य के 26 केंद्रों पर शांतिपूर्ण तरीके से परीक्षा ली गई है। किसी भी जिले के डीएम के द्वारा paper leak से संबंधित कोई भी रिपोर्ट नहीं दी गई है। सभी केंद्रों पर प्रश्न पत्र भेजा गया था और इसकी वीडियोग्राफी भी हुई थी। आज के ही दिन हुई थी बक्सर जिले की स्थापना। आज के ही दिन बक्सर जिले की साल उन्नीस सौ इक्यानवे में स्थापना हुई थी। ग्यारह साल के लंबे संघर्ष के बाद इसे जिला का दर्जा प्राप्त हुआ था। ये जिला कई मायनों में खास है। यह अपने ऐतिहासिक और धार्मिक कारणों से पूरे देश के साथ ही विदेश में भी प्रचलित है। आज के ही दिन पूरे जिलावासी स्थापना दिवस को धूमधाम से मना रहे हैं। कई तरह के कार्यक्रम का जिला प्रशासन की ओर से आयोजन किया गया है। मालूम हो कि जिले को Bihar के प्रवेश द्वार के नाम से भी जाना जाता है। पहले ये जिला भोजपुर जिले के तहत आता था। इतिहास की बात करें तो बक्सर के युद्ध की वजह से सभी इस जिले को जानते हैं। साल पंद्रह सौ उनचालीस में यहाँ मुगल शासक हुमायूं और शेरशाह सूरी के बीच चौसा के मैदान में युद्ध हुआ था। Bihar में आचार संहिता के बीच अटकी हजार से अधिक योजना। Bihar में आचार संहिता के बीच एक हजार एक सौ पचास योजनाएं अटक चुकी हैं। राजधानी पटना में एक सौ पचास योजना प्रभावित हुई है। इसका कारण है कि इन योजनाओं को अब तक प्रशासन की ओर से स्वीकृति नहीं मिली थी। वहीं अब आचार संहिता लागू हो जाने के बाद इन योजनाओं पर किसी भी तरह का कोई काम नहीं होगा। पथ और निर्माण विभाग के काम पर भी असर पड़ा है। इसके अलावा जिला परिषद, नगर निगम, भवन निर्माण आदि का काम प्रभावित हुआ है। इधर बुडको की इधर बुडको की ओर से भी सीवेज पाइपलाइन को पूरा करने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है, लेकिन अब आचार संहिता लागू हो जाने के बाद इन योजनाओं के काम पर असर पड़ा है। Holi पर हवाई का किराया पड़ेगा महंगा। Holi पर हवाई का किराया महंगा पड़ेगा। हवाई के किराए में बढ़ोतरी हो चुकी है। दिल्ली से पटना का किराया बाईस हजार पर जा चुका है। सामान्य दिनों में ये किराया चार हजार के आसपास होता था, जबकि मुंबई से पटना का किराया तीस हजार से अधिक है। उन्नीस march से किराए में बेतहाशा बढ़ोतरी देखने को मिली है। बेंगलोर पटना मुख्य मार्ग की बात करें तो बीस march को स्पाइस जेट का किराया सबसे सस्ता होकर दस हजार नौ सौ रुपये है। वहीं इंडिगो का किराया बारह हजार दो सौ रुपये है। इस मार्ग पर बाईस march को पटना का किराया सबसे ज्यादा है। विस्तारा की फ्लाइट का किराया इस दिन बीस हजार नौ सौ सात रुपये है।
कोलकाता से पटना का किराया 21 मार्च को सबसे ज्यादा है, ये आठ हजार के करीब पहुंच चुका है। Bihar में बागी विधायकों को मिला उप Bihar में बागी विधायकों को मिला उप मंत्री का दर्जा। Bihar सरकार ने बागी विधायकों को बड़ा तोहफा दिया है, इन्हें उप मंत्री का दर्जा दिया गया है। इस तरह से आरजेडी और कांग्रेस के पलटी मारने वाले विधायकों को सरकार का गिफ्ट मिला है। उप मंत्री की हैसियत से इन्हें सरकार की ओर से और सुविधाएं दी जाएंगी। इन्हें विधानसभा से भी सुविधा मिलेगी। दरअसल इन्हें राज्य स्तरीय कार्यक्रम समिति का सदस्य बनाया गया है। इसके बाद इन्हें तमाम तरह से सुविधाएं मिलेंगी। सीएम नीतीश कुमार इस समिति के सदस्य हैं, जबकि उप मुख्यमंत्री Samrat choudhary इसके कार्यकारी अध्यक्ष हैं। इस समिति के कुल पंद्रह सदस्य हैं। UP सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले में Bihar का युवक गिरफ्तार। UP सिपाही भर्ती परीक्षा paper leak मामले में Bihar का निवासी डॉक्टर शुभम मंडल गिरफ्तार हुआ है। एसटीएफ ने इसे गिरफ्तार किया। इसके बाद इसे पुलिस लगातार पूछताछ कर रही है। आरोपी ने बताया कि वो पिछले 8 फरवरी को पटना से फ्लाइट लेकर अहमदाबाद पहुंचा था। इसके बाद टीसीआई कंपनी के दो कर्मचारियों की मदद से वो वेयर हाउस में पहुंच गया था। यहां पर उसने पेचकस की सहायता से सीलबंद डब्बों को भी खोल दिया था। इसमें से पेपर को निकालकर उसे मोबाइल फोन की मदद से स्कैन किया गया था। इसके बाद वो कुछ अन्य लोगों के साथ अहमदाबाद के एक होटल में रुका था। आरोपी ने इस काम को के लिए 20 लाख रुपए की डील को खुलासा किया है। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा paper leak मामले में देर रात हुई आरोपियों की पेशी। BPSC शिक्षक भर्ती परीक्षा paper leak मामले में देर रात आरोपियों की पेशी हुई है। करीब 270 आरोपियों की पटना सिविल कोर्ट में पेशी हुई है। इसके बाद सभी आरोपियों को जेल भेज दिया गया है। मालूम हो कि इन्हें ईओयू की टीम ने झारखंड के हजारीबाग से गिरफ्तार किया गया था। इसके बाद इनकी कोर्ट में पेशी हुई थी। इस दौरान यहां भारी मात्रा में पुलिस बल की तैनाती की गई थी। इस पूरे मामले की जांच चल रही है, इसमें पूछताछ भी चल रही है। वहीं कोर्ट में इसकी पेशी के समय आरोपियों के परिजन भी काफी संख्या में पहुंचे थे। बताया जाता है कि छापेमारी के दौरान पुलिस ने कई जरूरी चीजें बरामद की हैं। Patna-Lucknow Vande Bharat train की पहले दिन सभी seat full. Patna-Lucknow Vande Bharat train 18 march से शुरू हो रही है। वहीं पहले दिन ट्रेन की सभी सीट फुल है। वेटिंग की भी लिस्ट लंबी है। मालूम हो कि इस ट्रेन में यहां के लोगों को लंबे समय से इंतजार था। बीते 12 मार्च को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इसका वर्चुअल तौर पर उद्घाटन किया था। इस ट्रेन के जरिए लोग मात्र छह घंटे में अयोध्या पहुंचकर रामलला के दर्शन करेंगे। मालूम हो कि इस ट्रेन में कई सुविधाएं हैं। ट्रेन का दरवाजा ऑटोमेटिक है और ट्रेन के खुलने के बाद इसका दरवाजा नहीं खुलेगा। पूरे ट्रेन में सीसीटीवी कैमरे लगाए गए हैं। हर बोगी में दो डिस्प्ले लगाया गया है। इस पर यात्री देख सकते हैं कि अब कौन सा स्टेशन आने वाला है। Bihar में चुनावी दलों को पोस्टर हटाने का आदेश। Bihar में आचार संहिता सख्त है। इस बीच चुनाव आयोग ने चुनावी दलों को जल्द से जल्द पोस्टर हटाने का आदेश दिया है। Bihar में मुख्य निर्वाचन आयुक्त ने कहा है कि Bihar के भोजपुर जिले के अगी गांव में विधानसभा का उपचुनाव होना है। इस सीट पर सातवें चरण के चुनाव के दौरान उपचुनाव होगा। आचार संहिता लागू हो चुका है। ऐसे में चुनावी पोस्टर को हटवा लें। आपको बता दें कि लोकसभा चुनाव की तारीखों का ऐलान हो चुका है। सात चरणों में यहाँ चुनाव होगा। इस दौरान बिना अनुमति कहीं भी पोस्टर नहीं लगेगा। मालूम हो कि Bihar में कुल मतदाताओं की संख्या सत्रह करोड़ बत्तीस लाख पाँच सौ छियालीस है।
लोकसभा चुनाव को लेकर Bihar की सीमा पर बढ़ी सुरक्षा। आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर Bihar की सीमा पर सुरक्षा को बढ़ा दिया गया है। निर्वाचन आयोग की द्वारा निर्वाचन आयोग के द्वारा सख्त आदेश दिया गया है कि शराब या पैसा बांटने की सूचना के सामने आते ही सख्ती से कार्रवाई की जाए। Bihar में शराबबंदी लागू है, ऐसे में खास तौर पर सीमा की चेकिंग को बढ़ा दिया गया है। सीमा पर अर्धसैनिक बलों को तैनात किया गया है। इसके अलावा स्थानीय थाना और पड़ोसी राज्य की पुलिस के साथ समन्वय बना बनवाकर चलने का निर्देश है। आपको बता दें कि राज्य में शराब और पैसों पर ड्रोन से निगरानी रखी जाएगी। सभी बॉर्डर पर चेक पोस्ट का निर्माण किया गया है। Bihar के भागलपुर जिले में भारी मात्रा में शराब के साथ सात तस्कर गिरफ्तार। Bihar के भागलपुर जिले में भारी मात्रा में शराब के साथ सात तस्कर गिरफ्तार हुए हैं। Holi से पहले शराब की बड़ी खेप पकड़ी गई है। भागलपुर के रास्ते नवगछिया होकर शराब की खेप को मधेपुरा ले जाया जा रहा था, लेकिन सूचना के आधार पर सबौर थाना पुलिस ने बड़ी कार्रवाई की है। एसपी के निर्देश पर सिटी एसपी की निगरानी में टीम का गठन हुआ था। इस टीम ने वहां जांच के दौरान भारी मात्रा में शराब को पकड़ा है। साथ ही पंद्रह तस्करों की गिरफ्तारी हुई है। पुलिस ने इनके पास से सात मोबाइल समेत तेरह हजार पाँच सौ रुपये बरामद किए हैं। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जांच में जुटी है। साथ ही आगे की कार्रवाई की जा रही है। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद Samrat choudhary ने किया बड़ा दावा। लोकसभा चुनाव की घोषणा के बाद Bihar के डिप्टी सीएम Samrat choudhary ने बड़ा दावा किया है। उन्होंने कहा है कि लोकसभा चुनाव में राजद का खाता तक नहीं खुलेगा। डिप्टी सीएम ने कहा है कि परिवारवाद और भ्रष्टाचार को Bihar की जनता पहले ही नकार चुकी है। यहाँ की देवतुल्य जनता किसी के भी झांसे में नहीं आने वाली है। वहीं बीजेपी को लेकर उप मुख्यमंत्री ने कहा है कि लोकसभा चुनाव में Bihar की 40 सीटों पर बीजेपी की जीत होगी। नरेंद्र मोदी को प्रधानमंत्री बनाने को लेकर Bihar की जनता संकल्पित है। राज्य के युवा, महिला, किसान, केंद्र और राज्य सरकार की योजनाओं से लाभान्वित हुई है। इस कारण ये पूरी तरह से एनडीए के साथ है। सुशील मोदी ने लोकसभा चुनाव का स्वागत करते हुए विपक्ष पर बोला हमला। Bihar के पूर्व डिप्टी सीएम और भाजपा नेता सुशील मोदी ने आगामी लोकसभा चुनाव का स्वागत किया है। साथ ही विपक्ष पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि ठीक इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने चुनावी बॉन्ड के आंकड़ों को सार्वजनिक कराया है। सुशील मोदी ने कहा है कि माननीय उच्च न्यायालय को ये बताना चाहिए कि चुनावी दलों को नगद चंदे में के अलावे और किस तरह का चंदा लेना चाहिए। माननीय लोकतंत्र को इस बात की भी जानकारी देनी चाहिए कि अगर कोई व्यक्ति अपने पसंदीदा चुनावी दल को आर्थिक सहयोग कर चुनावी दल को मजबूत करना चाहे तो उन्हें किस तरह का चंदा देना चाहिए, किस तरह का तरीका सही होगा। शत्रुघ्न सिन्हा ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर कही ये बात। बिहारी बाबू शत्रुघ्न सिन्हा ने आगामी लोकसभा चुनाव को लेकर बयान दिया है। साथ ही बीजेपी पर जमकर हमला बोला है। उन्होंने कहा है कि पिछले चुनावों में भी बीजेपी ने जीत का दावा किया था, लेकिन मनमोहन सिंह देश के प्रधानमंत्री बने थे। वो 10 साल तक देश के प्रधानमंत्री बने रहे। इसी कारण ऐसा लग रहा है कि कहीं फिर से साल 2004 वाली स्थिति न आ जाए। बिहारी बाबू ने कहा है कि पिछले चुनाव में बीजेपी ने Bihar में जीत का दावा किया था। क्या क्या हुआ सबने देखा और उनके तोते उड़ गए थे। 400 सीटों पर जीत का दावा करने वाली बीजेपी को जनता खामोश कर देगी। Shatrughan Sinha ने कहा है कि आने वाले लोकसभा चुनाव बीजेपी के लिए चुनौतीपूर्ण हो सकते हैं। 400 पार का दावा करने वाली पार्टी को 150 सीट आ सकती है। Shatrughan Sinha के भाजपा को लेकर दिए गए इस बयान पर आप कितने सहमत हैं, हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आर अश्विन ने धोनी को लेकर कही ये बात। रविचंद्रन अश्विन ने महेंद्र सिंह धोनी को लेकर बड़ी बात कही है। उन्होंने साल 2011 के आईपीएल मैच को याद करते हुए कहा है कि धोनी ने इस दौरान उन पर भरोसा जताते हुए नई गेंद दिया था। इसने उनके करियर को नई दिशा दी थी, इसलिए वो महेंद्र सिंह धोनी के पूरे जीवन भर कर्जदार रहेंगे। दरअसल आईपीएल 2024 की शुरुआत होने में अब अधिक समय नहीं बचे हैं। इससे पहले राजस्थान रॉयल्स के स्तर ऑफ स्पिनर आर अश्विन ने धोनी की जमकर तारीफ की है और खुद को धोनी में कर्ज और खुद को धोनी का कर्जदार बताया है। आर अश्विन ने कहा है कि धोनी ने जो दिया है वो उसके जीवन भर कर्जदार रहेंगे। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखा दिया था। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया उनके नाम है अनुष्का भगत, राजकिशोर महतो, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, गोनर शर्मा, मोहम्मद साकिर हुसैन, नवल किशोर झा, नौसाद रजा, सुशील कुमार मोदी, अनवर करीम खान, रवि कुमार राम, उमेश ऋषिदेव, मुटु रंगीला, आरजू, रंजित मिश्रा, राकेश मिश्रा, मुकेश यादव, योगेंद्र पासवान, सोनी कुमारी, फिरोज अंजुम। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, लोकसभा चुनाव की तारीख के ऐलान के बाद आपके क्षेत्र में चुनाव को लेकर क्या माहौल है? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं तो चैनल को लाइक करना और सब्सक्राइब करना। अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।